और इसी के साथ दर्शक लगातार अब हमारे साथ जुड़ने लगे हैं, आईए उनसे बातचीत करते हैं, जानते हैं उनकी समस्या क्या है, हलो, नमस्कार जी, आप हमें सुन पा रहे हैं, हाँ जी, हकीम जी से बात करने जी, बिल्कुल, नाम बताएं, अदाव साथ, हाजी उ तो मैंने आपका वो जैतुन नमक मंगाया है, और अलशी का जो आपने मुझे नुस्का बताया था, जी, वो मैंने उसमें आधा गिराम लेना चालू किया है, उसमें मुझे मेरे ख्याल में 5% आराम है, कुल, 10 दिन होगे मुझे लेते हैं, अच्छा कितना कितना ले रहे है आपने बताया था, गुरू जी, एक चम्मच वो बत बुल ले खाल शी और आधा गिराम वो मिलाने के लिए बुल ले ताउसमें है, ठीक है, आप लेते रहे हैं, तो ये खाना खाने से कितनी देर बाद लेना जी, फोरण बाद भी ले सकते हैं, और पहले भी ले सकते हैं, आप पहले लेना शुरू करेंगे, तो शायद और ज्यादा फाइदा हो, और ये खतम होने से पहले आपका रोग मुक्त होना, रोग मुक्त हो जाएंगे, ऐसा मैं सोचता हूँ, आपको फाइदा शुरू हो गया, ये मुबारक बात है आपको, और बहुत जल्द आप पूर स्वस्थ हो सकते हैं, चले वाकर में उमीद करते हैं कि जल्दी ही आप पूरी तरह से हेल्दी हो जाएंगे, और इसी के साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए है, उमेश जी ने हमें कॉल किया है, गाजियबाद से जानते हैं, उनके साथ किस तरह की परिशानी है, उमेश जी, पूछी अपना प्रशन है, उमेश जी प्रशन कीजी, जाएंगे, और इसी ने हमें कॉल किया है, गाजियबाद से जानते हैं, उनके साथ के साथ के साथ कि अध्य जी आप से रिक्वेस्ट करेंगे, टेलेविजिन का वॉल्यूम कम कर दें और उसके बाद अप चलिए उमेज जी हमारी बात अभी नहीं सुन पा रहे हैं और लगातार डिस्टर्बिंस आ रहा है जितने भी दर्शक हमें कॉल कर रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि जब वो हमें कॉल करें अपना सवाल करें तो टेलेविजिन का वोल जो है वो थोड़ा कम कर दें ताकि हम आ या अदित्य जी किस तरह की परिशानी है आपके साथ जी मेरी उमर 20 साल है जी और मैं कुछ खाता हूँ तो वो मेरे सभी को नहीं लगता है नेरा बजन नहीं बरपा रहा है मैं थोड़ा डूबला भी हो रहा हूँ जी और मेरा पेट भी जो है थोड़ा खरापता रहता है जे ठीके देखिए एक ये भी समस्या आती है उमर के किसी हिस्से में कि जो खाते हैं वो जिसम को लगता नहीं और पेट की समस्या ये लीवर की समस्या के अंतरगत ये सब होता है तो आप रखिए एक किनारियल पानी रोज खरीदें और उसमें आदा गिराम गौन मौरिंगा मिलाकर रोज एक बार पिलिया करें आप जो खाएंगे आपकी बाडी को लगेगा और पेट का भी ठीक होना मुम्किन है पेट ठीक करते हुए ये और आपके में पार्ट सब बाडी ठीक करते हुए आपकी समस्या का निदान हो सकता है चलिए उमीद करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़े है संदीब जी ने हमें कॉल किया है बेहार से संदीब जी अपना सवाल कीजिए जी सर नमन का सब अधाव कि मैं आपने पापा को नुद पर यूरियन का ओप्रेशन करवाय थे 2010 में पापा का ओप्रेशन कराया थे कौन सी जगा का उर्शाब का ठीक है ठीक है कितनी उमर है उनकी उनका 52 है जी ठीक है तो इनको क्या अभी भी प्रॉब्लम की आज़र की जिसे अभी भी उनका क्या है कि फोर्सिंट नहीं हो रहा है ठीक है अच्छा देखिए एक काम करिए आप कि एक जो किचन में हमारे होता है मैथी ये पांच सो ग्राम खरीद लें मैथी और इसमें एक आता है नमक जैतुन जैतुन का नमक कहते हैं ये रसाइन जैतुन हिंदी में कहते हैं और इंगलिष में ऐस्ट अस्टेक का एस्टेक इनको पाउडर बनाएं और आधा चम्मच सुबा आधा चम्मच शाम पिता जी को दीजे उनकी ये परिशानी ठीक होना मुम्किन है जी और साथ ही हम अपने तमाम दरुषकों के लिए बता दें कि अगर आप किसी भी तरहे की जानकारी चाहते हैं दवाईयों से स सम्मंधित तो लगातार आप अपने टेलिविजन स्क्रीन पर हमारी हलप लाइन नंबर्स जो हैं वो देख सकते हैं आप हमें कॉल कर सकते हैं कोई भी दवाईय आप मंगवा सकते हैं और साथ ही साथ सबसे महतपूर्ण बात ये है कि दवाईयों को मंगवाने के बाद उसक सेवन करना और सही प्रकार से सेवन करना आप बिल्कुल भी ना भूलें एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गई है उनसे हम बातचीत कर लेते हैं रेखा सोनी जी ने हमें कॉल किया है उत्तर प्रदेश से रेखा जी सवाल पूछ सकती है आप मैं जी बोल रही हूं नमस्ते नमस्कार जी जी आदा मैं जी बोल रही हूं मेरे कुछ सफेद पानी की शकायच है अभी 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 होने लगी जी ठीके एज बता दीजे सौनी जी 40 साल है ठीके और दीए ये महिलाओं में बहुत रोग पाया जाता है और वो अपने ये परिशानी शेयर भी नहीं कर पाती है आप हिम्मत वाली है वरना जादा तर लोगों को ये परिशानी है और बड़ा अच्छा इसका इलाज भी है एक गौन आता है इसे गौन मौरिंग सफेद कहते हैं गौन मौरिंगा सफेद ये आप 100 ग्राम कहीं असली मिल जाए सफेद वाला लेना तो अधा ग्राम आप पानी में मिलाकर रोज आना पी लिया करें रो मेटेर लेना पाउडर बना लेना अधा ग्राम पानी मिलाकर रोज एक बार पी लिया करें आपकी समस्य का निदान मुम्किन है जी हां वाकई में और एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं मीरट से हैं अमिज जी सवाल करना चाहते हैं जी अमिज जी बताईए क्या प्रश्न है नमस्कार जी सवाल करें मैं में साथ के की पूछ रहा था प्यरों के घुटने के जी दर्द हैं जी क्या उम्र है आपकी और कप से है उम्र क्या है और कप से यह तकलीफ है और वह गया तक पांच-छे साल कर अच्छे दिखी पांच-छे साल हो गए बहुत दवाएं कर ली अब कि युनानी दवा करिए दवा भी बताता हूं और गरेले नस्खा भी बताता हूं गरेले नस्खे के नाम पर एक गौन आता है गौन सिया सिया कहते है काले को ये काला गौन भी कहते है इसको और गौन सिया भी कहते है और ब्लेक गम भी कहते है अब इसे आप सो ग्राम कहीं स असली हासिल करें, असली मिलना बहुत जरूरी, नकली बहुत मिलता है, कड़वा बहुत होता है, और ब्राउन सा होता है, ब्राउन कलर का, लेकिन गॉल्ब काला कहते हैं इसे, ये आदा आदा गिराम अगर सुबा और शाम नाश्ते और खाने के बाद लिया जाए, तो कैसा भ किहार से एक और दर्शक इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौझूद है, राजपाल जी ने हमें कॉल किया है, स्वागत है कारिक्रम में आपका अपना सवाल आप कर सकते हैं हाँ, हेलो, जी, पूछे सवाल हाँ, मेडम मूने, हमारे मेडम को जो है ना, पिर मनास में यह ना बहुत भर होता है, जी, दवाई जे मे मौप ए खा रही हाँ, ठीक ney ओ रहा है, कई चलने में काफिर मन परफानी हो जाता है कभी चुकी में दरद हो जाता है तो उसके लिए क्या करना होगा जी क्या उम्र है आपकी मैडम की पचास मान के चलिए सर चीके मान लेते हैं देखिए बहुत दवाई और जिंदगी भर दवाई और कोई फाइदा नहीं और मैं जो अज़ना अनुभाव साजा करता हूं गौन सिया अगर मिल जाए असली बाला तो सो ग्राम खरीद लें बस और आदा ग्राम सुबादा आदा ग्राम शाम बगएर चरबी के दूस से पानी से या जूस से देना शुरू करें ये सो ग्राम कौन अगर असली मिल गया नकली तो वाकई में उमीद यही करते हैं कि आपको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा रिशी गुपता जी इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है उनकी भी समस्या है आईए जानते हैं क्या परिशानी है उनकी रिशी जी सवाल कर सकते हैं आप नमस्कार जी सवाल करें मेरे बाद जी का गुटनों का दर्द करा लीजे नहीं नहीं ओप्रेशन की ज़रूत नहीं होगी अगर आप मेरी सला मान लें तो जल्दी से ठीक होगा नहीं होगा तो देर में ठीक हो सकते हैं वो और ऐसी ही प्रेम कीजी अपने बडरे बज़र्द का और गॉन सिया कहीं से 15 गॉन सिया अता है काला गॉन जी से कहते हैं ये कड़वा होता है, मिलता मुश्किल से है या नकली मिलता है, असली हासिल कर लें, आदा गिराम सुबा, आदा गिराम शाम, बगैर चर्बी के दूस से, पानी से, या जूस से भी दे सकते हैं अगर डाइबटीज नहीं हैं, नाचते हैं और रात को खाने के बाद, और पिता लें, या कैपसूल टी के ले लें, अगर ये असली नहीं मिले, नकली मिले तो नकली मत लेना, नकली तो आप एक किलो भी खा जाएंगे तो कुछ नहीं होगा, असली अगर सो ग्राम में मिल गया तो पिता जी का ठीक होना मुम्किन है, और इसे के साथ किशोर जी की समस्या भी जान लेते हैं किशोर जी ने बिहार से हमें कॉल किया है, किशोर जी किस तरह की परिशानी है आपके साथ? तो एक तामील जी मिले, वो कहें कि उसके साथ हल्दी परस मंगाईए, हल्दी परस मंगाईए, आप साथ खाए लाव होगा, तो हल्दी परस भी आगे खाए, लेकिन कोई लाव भी तक नहीं हुआ, जी अच्छा, दर्द बढ़ा था क्या? दर्द कुछ नहीं बढ़ा, कम नहीं हुआ, कम भी नहीं हुआ, बढ़ा भी नहीं, जी अच्छा, कोई औशदी खाते हैं, आप इंगलिज दवाई खाते हैं, कोई? अभी तो औशदी आपका हल्दी परस बचरा जो खाए हैं नहीं, कोई पहले खाते थे, दवा, इंगलिज दवा, दवारक दवा खायें, सब ज्यादा, होमियोपैश्यक की दवा खायें, बहुत दवा खायें, लेकिन दवा पेन किलर खाते हैं, तो कुछ कमता है, और कमता हमता, नहीं है अभी खाते हैं, आप एंगलिज चोड़ दी? पेंकिलर तो छोटी जब से आपकी दवाँ हम खा रहे हैं ज़ेर महीने से उबार होगे आपका दवा खाते लिए ठीक है ठीक है मैं समझ गया अच्छा देखें पेंकिलर अगर छूट जाती है तो फाइदा माना जाता है पैनकिलर अगर कम हो जाती है तो कम फाइदा अगर बिल्कुल छूट जाए तो समझ लिए पूरा फाइदा जिसने युनानी इलाज नहीं कराया होता उनको समझ लेना चाहिए कि अगर मेरे दर्द हो तो मैं बगएर पैनकिलर के जिन्दगी नहीं गुजार सकता अगर वो कम हो गया है तो पैनकिलर लेना तो फाइदा है और जो खतम हो गया रोग दिया है बिल्कुल तो भी फाइदा है आप को और कुछ दिन कोशिश करनी चाहिए और कोशिश से पहले याद रखे कि आपके घर में वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए क्योंकि जो कमर और घुटनों में दर्द है हम जब वेस्टन टॉयलेट का उप्योग नहीं करते तो रोजाना उसकी रिपेर होती है और रोजाना बातरूम जाने से उसकी रिपेर खतम हो जाती है आप कुछ दिन और कोशिश कर सकते हैं लेकिन इन सब बातों को ध्यान में रखकर नहीं तो पिर आपका वाही दिलाज आपरेशन भी हो सकता है